क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने onion juice को अपने बालों में लगाया है और उससे आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ना स्टार्ट हो गए? मेरे चैनल पे अक्सर ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं जहाँ पे मुझे सब लोग कहते हैं कि दी onion juice लगाया था बालों में, लेकिन उसके बाद बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। और कोई कोई मुझसे ये भी पूछता है कि onion juice और onion oil में कौन सा अच्छा है, कौन सा हमें इस्तेमाल करना चाहिए। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा ओपिनियन onion juice और onion oil को लेकर। वैसे डिफरेंट लोगों के डिफरेंट ओपिनियन हो सकते हैं, लेकिन मैंने जितना रिसर्च किया है और मुझे जितना फील हुआ है उसके ऊपर बेस करके आज मैं आप लोगों को ये सारे इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब बटन पे प्रेस करके सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बटन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरे चैनल के सारे वीडियोस की जानकारी आपको मिले। और ऐसे ही सारे छोटे छोटे इन्फॉर्मेशन के लिए कीप वॉचिंग Shinny Roops. तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. So guys, onion juice और onion oil में डिफरेंस क्या है ये जान लेते हैं। onion juice जब हम एक्सट्रैक्ट करके निकालते हैं तो जो कच्चे अनियन है उनसे एकदम सॉलिड हम जूस निकालते हैं, तो वो किसी भी तरीके के फर्मेंटेशन से या फिर प्रोसेसिंग से नहीं निकलता है, वो हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल होता है क्योंकि उसके साथ हम कोई भी चीज़ नहीं मिलाते हैं, तो वो हंड्रेड परसेंट प्योर होता है। दूसरी तरफ अगर हम onion oil के बारे में बात करें तो इसको बहुत सारे प्रोसेसिंग के बाद निकाला जाता है। जैसे अनियन को हम पह, सबसे पहले उसको काटना, फिर धोना, फिर उसके बाद उसको प्रोसेस करना, उसके साथ केमिकल मिलाना। और अगर कोल्ड प्रेस्ड है तो बिना केमिकल प्रोसेस से ये बनता है, लेकिन अगर ये कोल्ड प्रेस्ड नहीं है तो इसको बहुत सारे प्रोसेसिंग के बाद, केमिकल प्रोसेसिंग के बाद निकाला जाता है। सो गाइज, बात करेंगे onion juice और onion oil में ऐसी क्या खासियत है जिसकी वजह से आपके बाल लंबे, घने और मजबूत होते हैं और बालों का झड़ना भी कम होता है। बेसिकली अनियन में एक चीज़ पाया जाता है, उसको कहा जाता है सल्फ़र। तो यही सल्फ़र आगे चल के आपकी बालों की ग्रोथ में, रीग्रोथ में और हेयर फॉल को कम करने में हेल्प करता है। इसलिए बहुत सारे लोग कहते हैं कि अनियन लगाओ, प्याज को लगाओ, Pyaz ka ras लगाओ, Pyaz का तेल लगाओ, ये लगाओ। लेकिन कभी कभार ये भी सुना गया है कि onion juice लगाने के बाद बहुत सारे लोगों के हेयर फॉल इंक्रीज़ हो गए हैं और इतना हो गए हैं कि गुच्छे गुच्छे बाल हाथ में आ रहे हैं, तो उनके ऊपर क्यों नेगेटिव इफेक्ट हो रहा है? या फिर अगर आपने कभी अनियन को इस्तेमाल किया हुआ है तो शायद आपके साथ भी ये हो सकता है कि अनियन लगाया और उसके बाद आपके बालों का झड़ना बढ़ गया। तो इसका मेन कारण ये है कि इस अनियन में रहता है सल्फ़र। अगर आप किसी भी चीज़ को कच्चा इस्तेमाल करते हो तो वो एकदम अनप्रोसेस्ड रहता है, शुद्ध रहता है, उसमें कोई मिलावट नहीं रहता है, तो वो इंस्टेंटली आपके ऊपर रिएक्ट कर जाता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप onion oil का इस्तेमाल करते हो तो उसको बहुत सारा फ़िल्टर, बहुत सारा प्रोसेसिंग के बाद हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसमें सल्फ़र की जो मात्रा है वो थोड़ी सी कम होती है, वो इतना हार्शली इफ़ेक्ट नहीं करता है।
जैसे मान लो जो पिक्चर्स होते हैं हमारे, रियल पिक्चर्स एक टाइप का होता है और उसके बाद उसको फ़िल्टर विल्टर करके जो पिक्चर हम निकालते हैं वो कुछ अलग तरीके का होता है, राइट। तो रियल पिक्चर की जो क्वालिटी होती है, अगर हम डीएसएलआर में एक पिक्चर लें तो रियल पिक्चर का जो साइज़ होता है वो लगभग टेन मेगाबाइट होता है, टेन आसपास, एट टू टेन एम बी के आसपास होता है। वही पिक्चर अगर आप इंस्टाग्राम में अपलोड करने जाओगे, आपने फ़िल्टर लगा लिया, आपने ब्लेमिशेस को दूर कर दिया, you know आँखों को बड़ा कर दिया, बहुत सारी चीज़ें कर दिया फ़िल्टर को लगाने के बाद, जब उस पिक्चर को हम इंस्टाग्राम में अपलोड करने जाते हैं तो वो अपलोड होने के बाद मोबाइल में एक जगह पे आके स्टोर हो जाता है, तो उसका साइज़ फिर हो जाता है वही थर्टी टू फोर्टी के बी, तो बहुत छोटा, मतलब टेन एम बी इतना बड़ा और के बी मतलब इतना। तो जब आप अनियन को प्रोसेस करते हैं, प्रोसेस करने के बाद जब उसका ऑयल निकाला जाता है तो सल्फ़र की मात्रा जो कच्चे अनियन में इतना रहता है और onion oil में सल्फ़र की मात्रा कम हो जाती है प्रोसेसिंग करने के बाद। तो इसीलिए मैं यही सजेस्ट करूँगी कि अगर आपने लाइफ में कभी भी onion juice का इस्तेमाल किया था और आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ गए थे तो onion juice का इस्तेमाल मत करो, उसके बदले आप onion oil का इस्तेमाल कर सकते हो, आपको सेम इफेक्ट मिलेगा। Onion juice इंस्टेंटली रिएक्ट कर जाते हैं, लेकिन onion oil सेफ़ है। तो किसी किसी को onion juice से बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है, आ, किसी किसी को ये सूट नहीं करता है, लेकिन on an average onion oil हर किसी को सूट कर जाता है। आ, तो इसीलिए बेटर ये है कि onion oil को इस्तेमाल करो फॉर अ सेफर साइड, आपको इसकी वजह से हेयर फॉल नहीं होंगे या फिर एलर्जी की पॉसिबिलिटीज़ वो भी कम हो जाएंगे। और जब भी आप onion oil का इस्तेमाल करें, रेड onion oil का इस्तेमाल करो, ये बेटर है और ये अच्छा है। और ज़रूरी नहीं है कि जो रस हम लगा रहे हैं उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं मिला है, इसका मतलब कि ऑयल से भी फ़ायदा नहीं मिलेगा, ऑयल से आपको फ़ायदा मिल सकता है, क्योंकि सल्फ़र किसी किसी को सूट नहीं करता है, अनियन में जो सल्फ़र रहता है, इस इसीलिए बहुत सारे लोगों को onion juice लगाने के बाद स्कैल्प में खुजली होती है, दाने निकल जाते हैं, रैशेस हो जाते हैं। और अगर आप onion oil को दूसरी तरह लगाते हो तो बालों का झड़ना बंद होता है और आपके बाल बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आता है बालों में, सिल्की और शाइनी हो जाता है। तो अगर आपको onion juice सूट नहीं करता है तो आप onion oil का इस्तेमाल कर सकते हो, एक ही काम करेंगे दोनों। कुछ कुछ लोगों के onion juice लगाने के बाद इसीलिए हेयर फॉल होते हैं क्योंकि वो सही तरीके से इसको नहीं लगाते हैं। Onion juice लगाने के बाद आपको इसको एक से दो घंटा ही रखना है और उसके बाद इसको वॉश कर देना है। कुछ लोग onion juice के साथ नींबू का रस मिला के बालों में लगाते हैं, ये बहुत गलत चीज़ है, इसको मत किया कीजिए। नींबू का रस बहुत ही ज़्यादा हार्श होता है और इसमें एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो आप लोग पता नहीं क्यों बालों में डायरेक्टली नींबू का रस इस्तेमाल करते हो, ये बहुत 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 गलत चीज़ है। इससे स्कैल्प जल सकता है, बर्न हो सकता है और आपको लगता है कि डैंड्रफ ख़त्म हो जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर आपको नींबू को लगाना है तो किसी भी पैक के साथ मिला के बालों में लगाइए, कभी भी नींबू का रस किसी दूसरी चीज़ के रस के साथ मिला के मत लगाओ, आपका स्कैल्प जल सकता है और ये बहुत गलत है, आपके बाल और भी ज़्यादा ड्राई हो जाएंगे।
So don't do that. और उसके साथ साथ onion juice को अगर आप इस्तेमाल करते हो तो इसको इस्तेमाल करने के बाद डायरेक्ट सनलाइट के अंदर मत जाया करो, इससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपके बालों का झड़ना बढ़ सकता है। onion juice लगाने के बाद जिन्होंने जिन्होंने लगाया है उन्होंने वो लोग मुझे बताना, मैंने भी लगाया है onion juice. Onion juice को लगाने के बाद जब आप बाल रोड पे जाते हो सनलाइट के अंदर, आपके बाल बहुत ज़्यादा स्टिकी हो जाते हैं। Onion juice नॉर्मली बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है, तो उस उसको लगाने के बाद जब आप बाहर जाओगे तो धूल मिट्टी तो जमेंगे ही जमेंगे और उससे आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ेंगे। इसलिए onion juice अगर आप लगा रहे हैं तो कंटिन्यू छः सात दिन एक साथ मत लगा के रखो, इसको हार्डली दो दिन रखो और उसके बाद इसको वॉश कर दो। अगर आपको ये सूट कर गया है लेकिन कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही है, बाल वैसे का वैसा ही झड़ रहा है, द रीज़न इज़ आप लोग या तो गलत तरीके से लगा रहे हो या फिर लगाने के बाद आप लोग इसको बहुत दिनों तक रख रहे हो। कोई भी चीज़ ज़्यादा दिन अपने बालों में नहीं रखना चाहिए, चाहे वो ऑयल हो या फिर hair growth लोशन हो, टॉनिक हो, चार दिन के अंदर अंदर ही नॉर्मली हमें शैम्पू कर लेना चाहिए। अगर आप घर पे रह रहे हो तो फाइन, लेकिन अगर आप बाहर जाते हो onion juice वगैरह को लगा के तो दो दिन के अंदर ही शैम्पू कर लिया करो, इससे बेटर होगा, आपके बाल नहीं झड़ेंगे। और और एक चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, जो hair growth टॉनिक है उसको ला के इस्तेमाल कर रहे हो उसका काम अलग तरीके से होता है, लेकिन घर पे जो अनप्रोसेस्ड कच्चा हम निकालते हैं चीज़ों से रस, उसका काम अलग होता है। ये एकदम डायरेक्टली इंस्टेंटली रिएक्ट कर जाते हैं। तो जब भी onion juice को आप लगाए, दो दिन रखे, उसके बाद शैम्पू कर दे, डायरेक्ट सनलाइट के अंदर मत जाइए। मैं यही सजेस्ट करूँगी कि लगाने के एक घंटे बाद ही आप शैम्पू कर दो, इससे ही आपका काम हो जाएगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो गाइज, onion juice और onion oil में कौन सा बेटर है मेरे हिसाब से फॉर अ सेफर साइड। अगर आप लोगों ने लाइफ में कभी भी अनियन को इस्तेमाल नहीं किया है, बेटर ये है कि आप onion oil का इस्तेमाल करो। Onion juice लगाने से बालों का झड़ना बढ़ सकता है अगर आपको सल्फ़र से एलर्जी है तो। अगर आपको सल्फ़र से एलर्जी नहीं है, बेझिझक आप onion juice को इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इस्तेमाल करने के बाद जो जो चीज़ें मैंने बताया उसका थोड़ा सा ध्यान रखो, उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। And hope you have enjoyed this video guys. और ये वीडियो आपको अच्छा लगता है ना तो इसको शेयर ज़रूर कर देना, एक लाइक कर देना। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye.